तो आज यहाँ पर फाइनली हाइपर ओएस जो रिलीज़ हो चुका है Redmi Note 12 Pro और Redmi Note 12 Pro Plus के नहीं, क्योंकि दोनों डिवाइस सेम है, बस जो कैमरे का फ़र्क आपको देखने को मिल जाता है। अब यहाँ पर अबाउट फ़ोन में जाता हूँ, ये देख सकते हैं Xiaomi HyperOS 1.0.2.0 आपको देखने को मिल रहा होगा। Device name Redmi Note 12 Pro। यहाँ पर डिटेल्स में जाते हैं, Redmi Note 12 Pro है, सिक्स जी बी वाला वेरिएंट है। यहाँ पर ओ एस वर्जन आप देख सकते हैं, यहाँ पर मी यू आई का लिखा हुआ है, सॉरी मी यू आई नहीं है, हाइपर ओ एस लिखा हुआ है, जो कि यहाँ पर आप देख सकते हो वन पॉइंट जीरो पॉइंट टू है और एंड्रॉइड वर्जन फोर्टीन हो चुका है, जो कि यार काफ़ी कमाल की बात है। अब ये जो चीज़ है ये मैं आपको स्टार्टिंग में बता देता हूँ, ये जो चीज़ है भाई ये चाइना के अंदर आया है, ग्लोबल में नहीं आया और इंडिया में नहीं आया। अभी दो दिन पहले मैंने इंडिया का वीडियो बनाया, पोको एफ फाइव का इंडिया में अपडेट आ चुका था और काफ़ी सारे और डिवाइस है इंडिया में काफ़ी जल्द अपडेट आने वाले हैं और ये एक इकलौता एक और डिवाइस होने वाला है जिसमें कि इंडिया के अंदर अपडेट काफ़ी जल्द देखने को मिलने वाला है। अभी फिलहाल चाइना के अंदर अपडेट आया है, दस पंद्रह दिन बाद ग्लोबल में आएगा। ग्लोबल के आने के बाद आपको फरवरी के स्टार्टिंग में इस डिवाइस के अंदर इंडिया के अंदर अपडेट मिलेगा, हो सकता है पहले भी देखने को मिल जाए। और यहाँ पर आज हम इसका कंप्लीट रिव्यू करने वाले हैं, क्या क्या फीचर्स मिलते हैं, बाकी जब इंडिया में आएगा प्रॉपर तरीके से रिव्यू करने वाले हैं। और ये है Redmi Note 12 Pro। अगर आप चाहते हो Redmi Note 13, 13 Pro जो नई सीरीज है उनका भी हाइपर ओएस का अपडेट लाऊं, उनके भी फीचर्स की वीडियो लाऊं, तो मैंने भाई अनबॉक्सिंग वीडियो शॉर्ट अनबॉक्सिंग तो नहीं डाला, शॉर्ट क्विक रिव्यू वीडियो डाला है, उसको जा रिस्पॉन्स दिखाओ यार। जब मेरे को लगेगा कि हाँ आप लोग अच्छा रिस्पॉन्स दिखा रहे हो तभी तो मैं जाके वीडियो लेके आ पाऊंगा। काफ़ी सारी वीडियो डाली है, काफ़ी सारे शॉर्ट डाली है। कल मैं लॉन्च इवेंट में गया तो प्लीज़ जाकर उसको भी चेकआउट कर लेना। अब यहाँ पर हम बात करते हैं इस अपडेट के बारे में। तो ये जो अपडेट है यहाँ पर मैं आपको दिखाता हूँ, फाइव पॉइंट वन जी बी का अपडेट हमें देखने को मिला था इस फोन के नीचे चाइना के अंदर। अब ग्लोबल में और इंडिया के अंदर भी आ जाएगा। काफ़ी सारे लोग बोलेंगे इस अपडेट को अभी हम कैसे इंस्टॉल कर सकते हैं। देखो गाइस, मैंने ट्रिक तो बता रखी है कि कैसे आप इसको इंस्टॉल कर सकते हो, सेम वही ट्रिक वर्क करेगी, बट मैं आपको रिकमेंड नहीं करूंगा इसको इंस्टॉल करने के लिए, क्योंकि देखो इसके अंदर प्ले स्टोर नहीं मिलता। प्ले स्टोर आप इजीली से इंस्टॉल कर लोगे, कोई दिक्कत नहीं है, बट इसके अंदर चाइनीज़ है, पूरा का पूरा चाइनीज़ से भरा हुआ है ये, तो चाइनीज़ लैंग्वेज आपको दिक्कत देगी, इस वजह से मैं आपको रिकमेंड नहीं कर रहा इसको इंस्टॉल करो। अब यहाँ पर हम जल्दी से फीचर्स की हम बात करते हैं। जैसे ग्लोबल आ जाएगा, ग्लोबल का आप इंस्टॉल कर सकते हैं, बट उसको भी मत करना क्योंकि ग्लोबल का पंद्रह दिन बाद इंडिया के अंदर अपडेट आया था। चलो वो रही बात। अब यहाँ पर सबसे मेन चीज़ की हम बात करते हैं इसके फीचर्स वगैरह के। उससे पहले एक बार बता देता हूँ भाई यार, ये ना जब से मैंने इसको यूज़ कर रहा हूँ भाई इतना ज़्यादा स्मूथ हो गया क्या ही बताऊँ। और देख सकते हैं यहाँ पर एनिमेशन देखना गाइस, ये एनिमेशन अभी तक फ्लैगशिप डिवाइस में थे, लेकिन अब ये इस डिवाइस के अंदर भी आ गया है। काफ़ी अच्छा एनिमेशन देखने को मिलता है। थोड़ी सी ब्राइटनेस हम कर लेते हैं जैसे कि आपको सही तरह से दिखाई दे। तो ये देख सकते हो एनिमेशन देखो गाइस, ये एनिमेशन भाई मेरे को काफ़ी ज़्यादा पसंद आए। और यहाँ पर मैं आपको दिखाता हूँ, ये देखो यहाँ पर मैं इसमें टैप करके इसको अनलॉक करता हूँ, यानी ओपन करता हूँ, यहाँ पर इसको ओपन करता हूँ। ये जो एनिमेशन है ना ये ग्लोबल के अंदर और इंडिया के अंदर देखने को नहीं मिल रहे थे, सीरियसली बता रहा हूँ, चाइना के अंदर ही एनिमेशन देखने को मिलते हैं। और ये जैसे तो ब्राइटनेस कम ज़्यादा करूंगा, इसमें भी आपको एनिमेशन देखने को मिल रहा होगा, ये भी काफ़ी बढ़िया देखने को मिलता है। यहाँ पर वॉल्यूम अप एंड डाउन में भी आपको एनिमेशन देखने को मिलता है। तो ये जो एनिमेशन है ना चाइना के अंदर, और इसको जैसे मैं इधर से स्क्रॉल स्क्रॉल भी कर रहा हूँ ना यार, इतना ज़्यादा स्मूथ लग रहा है ना मेरे को फोन, कुछ भी भाई बता नहीं सकता मैं, काफ़ी ज़्यादा स्मूथ है। इधर से तो कुछ भी ओपन करता हूँ काफ़ी ज़्यादा फास्ट तरीके से ओपन होता है। तो ये चीज़ मेरे को इसके अंदर काफ़ी बढ़िया लगी। हाइपर ओएस आने के बाद Redmi Note 12 Pro और Pro Plus 5G में काफ़ी ज़्यादा स्मूथनेस आ चुकी है, ये तो मेरे को काफ़ी बढ़िया लगा। बट इंडिया में जब अपडेट आएगा तब ये स्मूथनेस आती ही नहीं आती, इसका तो भाई पता नहीं, जब आएगा जब हम बात करेंगे। सबसे मेन चीज़ जो फीचर जो कि सबको जानना है, देखो ऑलवेज ऑन डिस्प्ले इसके अंदर यहाँ पर वर्किंग है। डबल टैप करते हैं तो लॉक स्क्रीन यहाँ पर आ जाता है और लॉक स्क्रीन में आपको पता है जो मेन एक फीचर है कस्टमाइजेशन, वो भी इसके अंदर आ रखा है। बाकी कंप्लीट रिव्यू मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा इंडिया वाला, वो आप जाकर चेकआउट कर लेना। सारे फीचर्स मैंने उसके अंदर बताए तो मैं दोबारा दोबारा यहाँ पर रिपीट नहीं करूँगा, बस जल्दी जल्दी मैं आपको दिखाना चाहूँगा। इसको हम यहाँ पर एग्जिट करते हैं, थोड़ी सी ब्राइटनेस बढ़ा लेते हैं। तो हम यहाँ पर हम टैप करके रखते हैं। अब जो भी आपको कस्टमाइजेशन करना है, मान के चलो यहाँ पर ये कस्टमाइज है, ये बहुत सारे कस्टमाइजेशन आपको देखने को मिलती है। तो यहाँ पर हम जाएंगे वही सेम कस्टमाइजेशन, यहाँ पर ये कलर वगैरह चेंज कर सकते हो, वॉलपेपर चेंज कर सकते हो, डेप्थ इफेक्ट लगा सकते हो और यहाँ पर इस पर टैप करोगे तो इनके कलर वगैरह, स्टाइल वगैरह ये सब कुछ चेंज कर सकते हो। तो सब कुछ सेम वही कस्टमाइजेशन दी है जैसे कि अभी तक आपने देखा है। यहाँ पर आप जाओगे, इसको मान के चलो इसमें जाके टैप करते हैं हम यहाँ पर गए, इस पर मैंने टैप किया, टैप करने के बाद यहाँ पर इसको चेंज कर सकते हैं, इसके कलर को चेंज कर सकते हैं, इसकी फॉन्ट को चेंज कर सकते हैं। तो बहुत सारी कस्टमाइजेशन है जो कि अभी तक आपने देखी है ना, सेम वही कस्टमाइजेशन कुछ इस डिवाइस के अंदर अलग नहीं है। बट यहाँ पर ना वही वही चीज़ मैं कहूँगा, यहाँ पर भी स्मूथनेस मेरे को काफ़ी ज़्यादा देखने को मिली। अभी तक इतनी स्मूथनेस मेरे को किसी और डिवाइस में नहीं मिली है जितना भी मैंने अभी तक इंस्टॉल किया, जितने भी डिवाइस में मैंने हाइपर इंस्टॉल किया, इसके अंदर काफ़ी ज़्यादा स्मूथनेस देखने को मिल जाती है। अब दूसरी चीज़ की हम बात करते हैं तो देखो वो चीज़ है कंट्रोल सेंटर, जैसे कि मैंने आपको स्टार्टिंग में दिखा दिया था, कंट्रोल सेंटर यहाँ पर कंप्लीटली चेंज है, जो कि यहाँ पर आपको यहाँ पर वाईफाई और यहाँ पर डेटा का ऑप्शन देखने को मिलता है। बट चाइना के अंदर भी ना एक ऑप्शन देखने को मिलता था डेटा यूजेज वाला, वो ऑप्शन खत्म कर दिया भाई, वो देना चाहिए था, एक टॉगल बना देना चाहिए था, बट वो खत्म कर दिया है। बट यहाँ पर जो एनिमेशन है ना वो काफ़ी बढ़िया देखने को मिलती है। यहाँ पर हम टैप करते हैं, स्टार्टिंग में ये लैग करता भाई ये म्यूजिक वाला, बट ये ठीक ठाक चलता है। उसके बाद तो यहाँ पर कुछ भी यहाँ पर ओपन करो काफ़ी ज़्यादा स्मूथ मेरे को देखने को मिला कंट्रोल सेंटर। बाकी आप एडिट पे टैप करके यहाँ से एडिट भी कर सकते हो, ये चीज़ देखने को मिल जाती है। और जैसे कि मैंने बताया यहाँ पर आप होम स्क्रीन पर रखोगे, होम स्क्रीन पर जब तक यहाँ पर टाइम शो नहीं करेगा ना तब तक ये एनिमेशन आपको शो नहीं करेगी। नोटिफिकेशन आया रहेगा तब कोई एनिमेशन आएगी, अदरवाइज नहीं आएगी। वरना आप कहीं पे भी रहोगे, जैसे कि सेटिंग है, कोई एप्लीकेशन ओपन कर रखा है, जैसी तरह से स्वाइप करोगे तो ये एनिमेशन आपको देखने को मिल जाएगी, जो कि यार काफ़ी ज़्यादा स्मूथ लगी। तो ये एनिमेशन तो भाई मेरे को काफ़ी ज़्यादा बढ़िया लगी। आप बताओ आपको एनिमेशन कैसे लगी यहाँ पर देखने में। अब जो इसके जो जितने भी यहाँ पर एप्लीकेशन थे ना, जो सिस्टम के एप्लीकेशन, उनमें चेंजेस हुए। जैसे कि गैलरी एप्लीकेशन है, यहाँ पर सबको नीचे कर दिया गया। और गैलरी एप्लीकेशन में देखो यहाँ पर क्या है कि कोई भी टेक्स्ट इस पर टैप करके रखूंगा वो यहाँ पर कॉपी करने का ऑप्शन आ जाता है। तो यहाँ पर कुछ भी चाहे मैं यहाँ पर कॉपी कर सकता हूँ। लेकिन एक और चीज़ था वो था भाई फोटो को यहाँ पर पीएनजी बनाना, इस डिवाइस के अंदर वो सपोर्ट नहीं दिया गया भाई, ये चीज़ देनी चाहिए थी बट इसके अंदर नहीं दिया, तो ये मेरे को थोड़ा सा अजीब लगा। बाकी सब कुछ सेम टू सेम वैसे ही है जो कि गैलरी में आपको मैंने दिखाया होगा। बाकी स्क्रीनशॉट में देख लेते हैं, ऐड फ्रेम का ऑप्शन आया नहीं आया, क्योंकि वो चीज़ मैंने ट्राई नहीं करी। ऐड फ्रेम का भी ऑप्शन आ गया भाई, मेरे को नहीं लगा था इस डिवाइस में आएगा। देख सकते हो यहाँ पर ऐड फ्रेम का भी ऑप्शन इसके अंदर दे दिया, और किसी डिवाइस में अभी तक मेरे को देखने को नहीं मिला, Xiaomi 12 Pro के अंदर भी नहीं था। और बाकी सिस्टम के एप्लीकेशन की हम बात करें, जैसे कि वेदर एप्लीकेशन है, यहाँ पर ये कंप्लीटली यहाँ पर चेंज हो चुका है। देख सकते हो यहाँ पर ये काफी सारी चीजें ऐड कर दी गई है। और जैसे कि इसके अंदर यहाँ पर मी यूआई के डायलर देखने को मिलते हैं, क्योंकि चाइना की रोम है, ग्लोबल के अंदर भाई मी डायलर देखने को नहीं मिलता, मी मैसेज एप्लीकेशन देखने को मिलता है। क्या पता हाइपरओएस में आ जाए, जब आएगा उसकी हम तब बात करेंगे। बाकी यहाँ पर ये सारी एप्लीकेशन आपको देखने को मिल जाती है। और भी कोई भी थर्ड पार्टी एप्लीकेशन ओपन करो, सॉरी थर्ड पार्टी बोलो, सिस्टम के एप्लीकेशन को ओपन करोगे तो नीचे की साइड आपको लेआउट चेंज देखने को मिलेगा। जैसे कि यहाँ पर हम कैलेंडर ओपन कर, सॉरी कैलकुलेटर है, ये ओपन कर लिया। उसके बाद यहाँ पर आप देख सकते हो कैलेंडर ओपन कर लिया, ये भी कंप्लीटली चेंज आपको देखने को मिलेगा। इंडिया के रोम में भी मैंने आपको ये सारी चीज़ें बता रखी है और यही वाला फाइल मैनेजर इंडिया के अंदर भी देखने को मिल रहा है, जो कि काफ़ी ज़्यादा अमेजिंग लगता है। मोर पे टैप करोगे ये सारी चीज़ें देखने को मिल जाती है, जो कि यार मेरे को काफ़ी ज़्यादा अच्छे लगी है। तो यहाँ पर सिस्टम की एप्लीकेशन है उनमें भी यहाँ पर चेंजेस देखने को मिल जाती है। एक डायनेमिक आइलैंड वाला फीचर है, यहाँ पर आप टैप करोगे तो ये देख सकते हो यहाँ पर कुछ इस तरह से देखने को मिलता है। तो ये चीज़ मेरे को इसके अंदर काफ़ी ज़्यादा अच्छी लगी है। कुछ इस तरह से आपको डायनेमिक आइलैंड जैसा इफेक्ट आपको देखने को मिलेगा, तो ये ठीक है। और बाकी यहाँ पर ये कुछ टॉगल्स वगैरह देखने को मिल जाते हैं। पावर मेन्यू जो सेम टू सेम वैसी है, अगर यह सिस्टम था इसको हम हटा देते हैं, ये हमें नहीं चाहिए। बाकी ये आप देख सकते हो ये आपको देखने को मिल जाता है, जो कि यार ये भी काफ़ी ठीक है। उसके बाद कुछ और चेंजेस की हम बात करें तो वही स्क्रॉल करोगे तो चाइना के अंदर ना एक प्राइवेसी एंड सिक्योरिटी में ना काफ़ी सही चीज़ यहाँ पर दे रखी, काफ़ी अलग लेआउट है। बट ये चीज़ ना यार इंडिया और ग्लोबल के रोम में नहीं दी है यार, ये चीज़ भी देनी चाहिए थी जिससे कि काफ़ी ज़्यादा अच्छा लगता, लेकिन ये चीज़ इन्होंने दी नहीं है। बाकी बैटरी में जाओगे तो बैटरी का यहाँ पर आपको ये देखने को मिल जाता है, यहाँ पर आप जाओगे तो ये सब कुछ चेंज देखने को मिलेगा। ये चीज़ भी यहाँ पर है, बैटरी के अंदर थोड़ी सी चेंज है। बाकी डिस्प्ले में जाओगे तो यहाँ का यूआई वगैरह चेंज है, बाकी सब कुछ सेम टू सेम इसके अंदर देखने को मिलता है। बाकी हम चलते हैं यहाँ पर एडिशनल में, तो एडिशनल में आपको एक चीज़ देखने को मिलेगी, वो है भाई यहाँ पर फ्लोटिंग विंडो। तो यहाँ पर हम चलते हैं फ्लोटिंग विंडो के अंदर। ये जो स्लाइड बार है ना, यहाँ पर इसका यूआई आप देखो, सारे ही यूआई चेंज है, स्लाइड बार का नहीं, कंप्लीटली जो पूरा सेटिंग है उसके अंदर यूआई चेंज देखने को मिलेगा। बट जब आप इसको इनेबल कर दोगे, इनेबल करने के बाद इसको आप यहाँ से जाके यूज़ करोगे तो इसमें जो एनिमेशन है ना वो काफ़ी सही है, क्योंकि ये एनिमेशन ना काफ़ी और डिवाइस में मेरे को देखने को नहीं मिली, इस डिवाइस के अंदर देखने को मिल जाती है। तो ये चीज़ ठीक है, मतलब इस डिवाइस के अंदर ये एनिमेशन दिया है जो कि काफ़ी ठीक है। बाकी इस पर थ्री डॉट पर टैप करेंगे काफ़ी सारे ऑप्शन आ जाते हैं। इसको आप यहाँ पर फुल स्क्रीन में ओपन कर सकते हो, स्प्लिट स्क्रीन ओपन कर सकते हो, ऊपर नीचे, बाकी ये साइड में तो है ही, बाकी इसको यहाँ से कट भी कर सकते हो। तो ये चीज़ भी इसके अंदर फ्लोटिंग विंडो के अंदर आपको देखने को मिल जाती है। तो ये कुछ चेंजेस इसके अंदर देखने को मिल जाते हैं। बाकी कुछ और ज़्यादा चेंजेस तो मेरे को देखने को नहीं मिले हैं। बाकी मैंने आपको बोला कि इसका कंप्लीट रिव्यू मैंने बना रखा है, आप वो वहाँ पर जाके देख सकते हो। बाकी कुछ और नया चेंजेस देखने को मिलते हैं तो वो मैं आपको कंप्लीटली जरूर से शेयर करूँगा, जो कि मिलने चाहिए। वैसे तो देखो सारे मी जो हाइपर ओएस होता है उसके अंदर सेम टू सेम चेंजेस होते हैं। जैसे कि ये ये जो चीज़ है ये मैंने आपको नहीं बताया, ये चाइना के अंदर ही अवेलेबल है। जब इंडिया के अंदर आएगा तो ये चीज़ आपको देखने को नहीं मिलेगी, तो बताने का कोई फ़ायदा नहीं। चाइना का जब अपडेट आया था सबसे पहला, तो कंप्लीट रिव्यू में मैंने आपको बता रखा था कि क्या क्या चेंजेस देखने को मिलते हैं, तो उसमें आप जाके देख सकते हो, लिंक दे दूंगा डिस्क्रिप्शन में, वही सारे चेंजेस इसके अंदर भी देखने को मिलेंगे। बट आप चाइना की रोम को इंस्टॉल नहीं करोगे, इस वजह से वो चीज़ इस वीडियो में मैंने आपको बताई नहीं। बाकी ये जो रोम है इसको आप इंस्टॉल कर सकते हो, बट वही सारा डेटा लॉस हो जाएगा। चाइना की रोम चाइनीज़ लैंग्वेज आएगी वो दिक्कत है, इंग्लिश कर सकते हो, प्ले स्टोर नहीं है, ये सारी दिक्कत है। ग्लोबल में आने का वेट करो, ग्लोबल में आ जाएगा पंद्रह दिन बाद भाई इंडिया में भी आ जाएगा। मैं इन्फॉर्मेशन दे दूंगा अपने Telegram Channel पे, लिंक दिया डिस्क्रिप्शन में, जाके ज्वाइन कर सकते हो। बाकी हम मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो, जब तक कहने जय हिंद जय भारत।